आजकल के टाइम में हम अपने घर को फैंसी बनाते हैं तो यहाँ पे जो दरवाज़ा और खिड़की का जो फ्रेम होता है वो लकड़ी का यानी वुडन का या एमएस का नहीं लगा के हम क्या करते हैं, पत्थर का यहाँ पे window frame या दरवाजे का फ्रेम लगाते हैं। और ये पत्थर का जो फ्रेम होता है ये काफ़ी मतलब मजबूत भी होता है, इसका काफ़ी लंबा टाइम तक चलता है, इसी में इसमें कोई सड़ने गलने या कीड़ा लगने की समस्या नहीं होती है। तो ये आप देख रहे हैं ये ग्रेनाइट जो यूज किया गया है, यहाँ पे ग्रेनाइट का window में फ्रेम लगाया गया है। तो यहाँ मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ कि ये window frame लगाना कैसे है, ये लगाने का आपका कितना लेबर चार्ज पड़ता है, और साथ में अगले वीडियो में आपको ये भी बताऊंगा कि अगर आप अपने दरवाजे में पूरा door frame लगाना चाहते हैं तो फिर आपको कैसे लगानी है और क्या उसमें खर्चा आएगा। सबसे पहले देखिए window frame या दर, दरवाजे का फ्रेम लगाने के लिए सबसे पहले जो भी आप ग्रेनाइट मार्केट से लेते हैं, आप अगर ब्लैक कलर का ग्रेनाइट लेते हैं मेरे हिसाब से तो काफ़ी सुंदर लुक आता है। आप सबसे पहले उसका जितना भी कटिंग है उसका एक मेजरमेंट लेके और उसका साइज के हिसाब से आप उसका कटिंग कर लीजिए। तो ज़्यादातर देखा जाता है तो चार इंच चौड़ा हम जो दरवाजे का हमारा चौड़ाई और खिड़की का जो चौड़ाई होता है उस हिसाब से चार इंच चौड़ी हम यहाँ पे पट्टी काट लिए हैं। और फिर उस हिसाब से आप देख रहे हैं कि यहाँ पे जो एरे लाइट केमिकल जो आपको दिखाई दे रहा है, ये एरे लाइट इसमें दो टाइप का एक थिनर आता है, एक हार्डनर आता है, दोनों को मिक्स करके आपको पूरा पहले ग्रेनाइट को अच्छे से साफ़ कर लेनी है। फिर उसके ऊपर आपको मतलब उसके बैक साइड में जिधर से हमें चिपकानी है उधर लगा लेनी है। और एक चीज़ आपको ध्यान रखना है कि ग्रेनाइट को लगाने से पहले उसको रफ़ करना बहुत ज़रूरी है। बहुत लोग क्या करते हैं, जो प्लेन उसका सरफेस होता है, बैक साइड तो प्लेन ही रहेगा, तो वैसे ही उसको चिपका देते हैं। वैसे चिपकाइएगा तो वो बाद में छूट सकता है, लूज पड़ सकता है। इसलिए आपको करना क्या है कि आपको उसको रफ़ करना है। और रफ़ करने के लिए ग्राइंडर तो हम उधर चलाएंगे नहीं, ग्राइंडर से हो सकता है आपके ग्रेनाइट टूट जाए, छेनी हथौड़ी से काटेंगे नहीं। तो आप देखिए, आप जब एरे लाइट लगा लेते हैं, केमिकल यूज कर लेते हैं, तो आप देख रहे हैं यहाँ पर सैंड यानी जो बालू है, रिवर सैंड, बालू का जो मोटा मोटा कड़ है वो हमने ले लिया है और इस पर पूरे पत्थर पर अब छिड़कवा दिया जा रहा है, यानी लगा दिया जा रहा है। इससे क्या है कि जब ये हार्ड हो जाएगा तो पीछे का इसका सरफेस बिल्कुल रफ हो जाएगा, अब ये आसानी से कहीं पे भी चिपक जाएगा। तो चिपकाने से पहले आपको क्या करना है, जहाँ पे भी लगाना है वहाँ पे आपको इसका पहले नाप ले लेना है। जो भी हम पीस काटे हैं वो छोटा बड़ा तो नहीं है, एग्जैक्ट नाप लेने के बाद फिर आपको क्या करना है, इस पे हमें सीमेंट का, का जो हम मसाला बनाए होते हैं वो मसाला लगाना है। अब देखिए इसमें मैं आपको सबसे इम्पोर्टेंट ये चीज़ यहाँ पे समझना है कि पहले हमने क्या किया, एयर लाइट लगाया, उसके पीछे का सरफेस को रफ़ किया, फिर उसके बाद हम यहाँ पे सीमेंट का मसाला अब लगा रहे हैं। मसाला लगाने के बाद हम इस ग्रेनाइट को वहाँ पे फिक्स करते हैं। तो सबसे पहला आप जो पट्टी इसमें लगाती लगाई जाएगी तो उसको फिक्स करने के टाइम में उसको प्रॉपर अभी अच्छे से फिक्स नहीं करेंगे, उसको पहले साहुल से चेक कर लेंगे एकदम सही से फिक्स सीधा हो रहा है कि नहीं, तब उसको आपको थोड़ा सा छिन मतलब हथौड़े से मार के उसको फिक्स कर देना है। और जो इसमें आपको मसाला बनाना है दोस्तों, सिर्फ ऐसा नहीं है कि सीमेंट का आपको मसाला ले लेना है, जो टाइल एडेसिव आती है यानी जो केमिकल आता है मार्केट में, एशियन का भी आता है, यहाँ पे देख रहे हैं एम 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 वाई के लेटिक्रीट यहाँ पे जो केमिकल है वो वो यूज किया जा रहा है। सीमेंट में ये केमिकल को मिला के तब यहाँ पे पत्थर के ऊपर लगाई जा रही है। तो इस तरीके से आपको क्या करना है कि सीमेंट का मसाला बनाना है, फिर उसको चिपकाना है। और दोस्तों आपको ये कोशिश करना है कि जो हम जब पत्थर चिपकाते हैं तो उसके बैक साइड में यानी पीछे साइड में क्या होता है कि हम सिर्फ सीमेंट भर देते हैं, वो गलती आपको नहीं करनी है। वहाँ पे क्या करना है कि जो प्लास्टर का मसाला होता है वो जैसे कि एक रेशियो चार का जो हम मसाला बनाते हैं, एक सीमेंट और चार हमारा जो बालू होता है रिवर सैंड, उस तरीके से हम मसाला बनाएंगे और फिर उससे हमें फिलिंग करनी है। तब जाके जो हमारा पीछे का दीवार होता है, पीछे का सरफेस होता है, वो चिकना हो जाता है और इस तरीके से वो मजबूत भी होता है। कई बार होता क्या है कि अब इस पर जैसे पल्ले उल्ले लगेंगे या जैसे आप दरवाजे बनाते हैं तो दरवाज़ा वहाँ पे खोलते बंद करते हैं, तो अगर सिर्फ सीमेंट से आप उसको जाम किए रहेंगे, भरे रहेंगे, तो वो वहाँ से हिल सकता है, वहाँ से उखड़ सकता है। तो इसलिए आपको करना क्या है कि सीमेंट के साथ आपको रिवर सैंड यानी प्लास्टर का मसाला बनाना है, उससे आपको उसको फिलिंग करना है, उससे आपको उसका भराव करना है, तब जाके वो मजबूत होगा। और सीमेंट में आपको जो भी टाइल का एडेसिव जो मिलता है वो आपको यूज करना है, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं। अब दोस्तों बता दें कि जो ये window frame यहाँ पे लगाया गया है, ये मार्केट में अभी कितने रुपये रेट चल रहा है लगाने का, तो आप देख सकते हैं कि ये सामने आपको दो इंच की पट्टी दिखाई दे रही है। और window का साइज़ यहाँ पे ज़्यादा बड़ा नहीं है, ये दो फीट बाई चार फीट का लंबा यहाँ पे window है। और सामने की ये पट्टी चार इंच की है। बीच में आप देख रहे हैं कॉर्नर पे उसके ग्रूव दिया गया है। तो ये इस तरीके से अगर आप बनाते हैं तो ये जो चाहे आप door frame बनाएं चाहे window frame बनाएं, ये रनिंग फिट में चलता है कहीं पे भी। तो रनिंग फिट जो है मेरे यहाँ डेढ़ सौ रुपये है अभी कानपुर में। आपके यहाँ क्या रेट है वो आप ज़रूर बताइए। तो यहाँ जो आप खिड़की देख रहे हैं ये दो फीट बाई चार फीट इसकी ऊंचाई है। तो ऐसे देखा जाए तो दो फीट नीचे का, दो फीट ऊपर का, चार फीट हो गया। फिर चार फीट इस साइड का, चार फीट उस साइड का, यानी आठ फीट हो गया। तो आठ और दो फीट नीचे का दस और दो फीट ऊपर का बारह रनिंग फीट हो गया। तो बारह रनिंग फीट इंटू डेढ़ सौ आप करेंगे तो आप देख सकते हैं कि टोटल जो इसमें खर्चा आ रहा है, लेबर का मैं यहाँ खर्चा बता रहा हूँ, मटेरियल का नहीं बता रहा हूँ। दोस्तों अगर आपको पूरा डिटेल में जानना है कि मटेरियल के साथ और लेबर के साथ टोटल हमारा एक window में या दरवाजे में अगर हम granite frame लगाते हैं तो कितना खर्चा आएगा, तो उस पर भी मैं डिटेल वीडियो ला दूंगा। आप कमेंट करके ज़रूर मेरे से पूछिएगा, तब मैं उस पर वीडियो बनाऊँगा। तो इसका जो टोटल मेरा खर्चा आया है वो अट्ठारह सौ रुपये यहाँ पर आ गया है, सिर्फ यहाँ पे ग्रेनाइट को फिक्स करने का, यानी इंस्टॉलेशन करने का। इसको काटना है, मोल्डिंग बनानी है, पेस्टिंग करनी है, इसको सही से एकदम चिपकानी है, इसमें जो डिजाइनें हैं डिजाइनें देनी है। वहीं चार बाई चार का अगर खिड़की है तो उसमें क्या है कि चार रनिंग फिट आपका नीचे हो गया, चार साइड में, चार इस साइड, चार ऊपर, तो यानी कि सोलह रनिंग फिट हो गया। तो सोलह रनिंग फिट हो गया टोटल एरिया, और इंटू उसको डेढ़ सौ रुपया रनिंग फिट चल रहा है, तो आपको उससे कर देंगे तो चौबीस सौ रुपया आपका क्या लगता है इस खिड़की को यहाँ पे इसमें पत्थर लगाने का, यानी जो लेबर चार्ज लग जाता है। इस तरीके से आपका कितना भी बड़ा खिड़की है या दरवाज़ा है आप उस हिसाब से निकाल सकते हैं। और दोस्तों कमेंट ज़रूर कीजिएगा, अगर आपका कोई सवाल है या सुझाव है तो मैं उसका ज़रूर आंसर दूंगा।